जैन दर्शन के अनुसार हनुमान जी जैन धर्म को मानने वाले थे। जैसे हनुमान जी को वानर के रूप में या बंदर के रूप में दिखाया जाता है, वैसे वो वानर जैसे या बंदर जैसे न होकर एक आम इंसान की तरह ही थे। केवल उनका वंश वानर का था, उनके ध्वज इत्यादि में वानर का चिन्ह था, पर वे वानर जाति के नहीं थे, ना ही उनका मुंह बंदर जैसा था और ना ही उनकी कोई पूंछ थी। वानर वंशज के होने के कारण उन्हें वानर ही समझ लिया गया, जबकि jainramayan के अनुसार हनुमान जी एक कामदेव थे, एक विद्याधारी थे जिन्हें आकाश में उड़ने की विद्या प्राप्त थी। लंका में प्रवेश करने के लिए ही हनुमान जी ने बंदर का रूप बनाया था। वैसे वो बंदर जाति के नहीं थे, बल्कि वे सबसे आकर्षक पुरुष थे। कालांतर में हनुमान जी को डूबते सूर्य को देखकर संसार की अनित्यता का भान हुआ और वे दीक्षित होकर मुनि बन गए। सिद्ध क्षेत्र मांगी तुंगी से हनुमान जी ने मोक्ष प्राप्त किया और जन जन के पूजनीय वंदनीय बन गए। तो जैन धर्म भी हनुमान, राम, लक्ष्मण, रावण सबको मानता है। आपको क्या लगता है, हनुमान बंदर जाति के थे या वे एक कामदेव विद्याधारी थे? कमेंट में बताएं। वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें।